Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज के video में हम एक न्यू स्कीम के बारे में बात करेंगे, एक नई योजना के बारे में जो कि है प्रधानमंत्री amrut yojana. और ये ऑल इंडिया, क्योंकि ये kendra sarkar ki yojana है, सो सभी राज्यों में ये योजना चल रही है। amrut mission हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। तो इस योजना के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगी, क्योंकि ये जो स्कीम है इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस आपसे किए जा सकते हैं, तो इस योजना के बारे में आप अच्छे से समझ लीजिए। मेनली अगर हम देखें तो यूपीएससी के एग्जामिनेशन या जो भी अदर कंपटीशन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं उनमें आपसे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस, क्योंकि स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही हैं, तो आपको इस योजना के बारे में बेसिक से जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपके क्लियर करूंगी, मेन पॉइंट्स आपके क्लियर करूंगी। ओके, सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं video में बने रहिएगा। amrut yojana के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं amrut yojana क्या है, video को कंटिन्यू रखिएगा। और इसके video देखने के बाद अगर आपको लगता है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी है या हेल्पफुल रही है तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, हम इस योजना के बारे में बात करेंगे, amrut yojana. amrut yojana का अगर हम इंग्लिश में फुल फॉर्म देखें तो Atal mission for rejuvenation and urban transformation, and Hindi में अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए atal mission. ये इस योजना का फुल फॉर्म है, शॉर्ट में amrut yojana या amrut scheme के नाम से जानी जाती है। सरकार के द्वारा देश के नागरिकों को बुनियादी सेवाएं प्रदान की जा सकें, इस उद्देश्य से विभिन्न प्रकार की योजनाओं का संचालन किया जा रहा है, रन की जा रही हैं। इन योजनाओं के माध्यम से बुनियादी ढांचे विकसित किए जाते हैं। हाल ही में अगर हम देखें amrut yojana के बारे में तो इसका शुभारंभ केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। एंड इस योजना के माध्यम से देश के नागरिकों को जो बेसिक सी नीड्स होती हैं, बुनियादी सेवाएं होती हैं, वो प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है, ताकि उनको सभी सुविधाएं जो बेसिक सी नीड्स हैं उनको उन तक पहुंच सके, उनको वो फैसिलिटी मिल सके। अगर हम इसमें ये देखें कि कौन-कौन सी आवश्यकताएं या इसके उद्देश्य देखें इस योजना के, तो यहाँ पर आप देखेंगे पहला है सुनिश्चित करें कि हर घर में पानी की सुनिश्चित आपूर्ति के लिए नल और सीवरेज कनेक्शन हो। यहाँ पर क्या है, ऑल इंडिया में कुछ 500 सिटीज़ हैं जिनको कवर किया जा रहा है, इस योजना के अंतर्गत कवर किया गया है, जिसमें से सिर्फ झारखंड की आई थिंक 6 सिटीज़ हैं, 6 शहर हैं जिनको लिया गया है। ठीक है, तो यहाँ आप उद्देश्य देख रहे हैं हरियाली और अच्छी तरह से बनाए हुए जो खुले स्थान हैं यानी पार्क वगैरह हैं, ये विकसित करके शहरों की सुविधा मूल्य में वृद्धि करें और सार्वजनिक परिवहन का चयन करके या गैर मोटर चालित वाहन परिवहन जो रहेंगे जैसे कि पैदल चलना या साइकिलिंग करना, इनके लिए भी सुविधाओं का निर्माण करके प्रदूषण को कम करना है।
तो अगर हम बोलें तो यहाँ पर जो केंद्र सरकार है उनका उद्देश्य है इस योजना के माध्यम से प्रत्येक घर में पानी की आपूर्ति हो, सीवरेज कनेक्शन सुनिश्चित हो, इसके अलावा पार्क भी विकसित हो, ठीक है, जिससे पॉल्यूशन कम हो, खुला एरिया लोगों को मिले। ये सारी जो नीड्स रहती हैं, जो ज़रूरतें हैं, इनकी ये सुविधाएं लोगों को मिल सकें, इसके लिए इस योजना को चलाया गया है। ये सभी परिणाम नागरिकों, विशेष रूप से महिलाओं द्वारा हासिल हुए हैं, ठीक है, तो इसको आप देख ही सकते हैं। मेन जो क्षेत्र है जहां पर फोकस किया जा रहा है वो है जल आपूर्ति, सीवरेज और सेप्टेज प्रबंधन, बाढ़ कम करने के लिए तूफानी जल निकास, पानी की व्यवस्था निकास की, जैसे कभी-कभी ऐसी जो घटना या आपदाएं आती हैं, बाढ़ आ जाती है, आंधी तूफान, तो उस समय जल का निकास हो सके। गैर मोटर चालित शहरी परिवहन जिससे पॉल्यूशन कंट्रोल हो, हरित स्थान यानी पार्क जो हरे भरे जगह हैं उनको बढ़ावा दिया जा सके, जिसमें आप कवरेज आप देख रहे हैं 500 शहर अमृत के तहत चयन किया गया है, 500 शहरों को, ठीक है। तो आपसे अगर क्वेश्चन किया जाता है कितने शहर, तो 500 सिटीज हैं जिनको सिलेक्ट किया गया है। अमृत के तहत चुने गए शहरों की श्रेणी भी आप देख सकेंगे, नीचे लिस्ट में दी गई है। यहाँ पर पहले आप इनको समझ लीजिए। 2011 की जनगणना के अनुसार अधिसूचित नगर पालिकाओं वाले एक लाख से अधिक आबादी वाले सभी शहर और कस्बे जिनमें छावनी यानी नागरिक क्षेत्र शामिल है वो इसमें आ जाएंगे। सभी राजधानी शहर, राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के शहर जो उपरोक्त में शामिल नहीं हैं, ठीक है, इसमें शामिल नहीं है। हृदय योजना के तहत MOHUA द्वारा विरासत शहरों के रूप में वर्गीकृत शहर और कस्बे, ये कुछ योजनाएं हैं जिनके अंतर्गत जो शहर आते हैं वो इसमें रहेंगे या नहीं, ये आपको बताया जा रहा है। मुख्य नदियों के किनारे जैसे पचहत्तर हजार से अधिक या एक लाख से कम आबादी वाले जो शहर और कस्बे हैं वो लेंगे। पहाड़ी राज्य हैं, द्वीप हैं, पर्यटन स्थल के दस शहर यहाँ पर प्रत्येक राज्य से एक से अधिक नहीं, ठीक है, जो कि पर्यटन स्थल जो रहेंगे राज्य द्वीप, ये इस तरह से एक शहर लिया जाएगा। अब इस योजना का बेनिफिट क्या है, तो आप देखेंगे जल आपूर्ति सबसे पहले, जिसमें मौजूदा जल आपूर्ति, जल उपचार संयंत्रों और सार्वभौमिक मीटरिंग के संवर्धन सहित जल आपूर्ति प्रणालियां, उपचार संयंत्रों सहित पुरानी जल आपूर्ति प्रणालियों का पुनर्वास करना, पेयजल आपूर्ति और भूजल के रिचार्जिंग के लिए विशेष रूप से जल निकायों का कायाकल्प, ये रहेगा। सीवरेज का रहेगा, पुरानी सीवरेज सिस्टम या ट्रीटमेंट में प्लांट का पुनर्वास करना, मौजूद सीवरेज सिस्टम या सीवरेज उपचार संयंत्रों के संवर्धन सहित विकेंद्रीकृत नेटवर्क भूमिगत सीवरेज सिस्टम ये करना। इसके बाद सेप्टेज में दिया गया जैसे कि मल कीचड़ प्रबंधन, लागत प्रभावी तरीके से साफ सफाई, ठीक है, तूफानी जल निकासी जो अभी हमने पढ़ा, शहरी परिवहन, footpath, walkway and foot over bridge, गैर मोटर चालित परिवहन, multi level car parking, bus rapid transit system, ये यहाँ पर रहेंगे। हरित स्थान और पार्क को बढ़ावा, ठीक है। ये यहाँ पर आपको देख रहे हैं क्षमता निर्माण वगैरह सब कुछ आप यहाँ देख रहे हैं, ये इसकी विशेषताएं हैं। बेसिकली ये जो योजना है ये किसी पर्सन के लिए नहीं है, ये किसी नागरिक के लिए नहीं है, ये शहर के लिए, शहरों को यहाँ पर चिन्हित किया गया है। जिन शहरों को चिन्हित किया गया है उनमें इस तरह की फैसिलिटीज, ये सुविधाएं यहाँ पर दी जा रही हैं। लेकिन इसका लाभ सीधे-सीधे भारत के नागरिकों को होगा, उन शहर के, उन सिटी के जो कस्बे हैं वहाँ पर रहने वाले लोगों को मिलेगा। लेकिन इसमें आवेदन करने का पर्सनल आप यहाँ पर आवेदन नहीं करेंगे। जैसे आप यहाँ पर पात्रता देख रहे हैं तो पात्रता में ये खुली योजना है और इस योजना के लिए पात्रता की कोई भी आवश्यकता नहीं है। और ये जो योजना है इसका जो चयन है, क्योंकि यहाँ ये शहरों को चयन किया जा रहा है, इस, इस योजना के अंतर्गत किया जाता है, तो इसमें amrut या AMRUT के तहत 500 शहरों का चयन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर्टिकुलर किसी पर्सन के लिए या हमारे जो, अ, सिटीजन है, जो नागरिक हैं, उनके लिए यहाँ आवेदन नहीं करना है। जैसे देखिए यहाँ पर मेंशन किया है, आवेदक को योजना के लिए आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, परियोजनाओं को शहरी स्थानीय निकायों द्वारा निष्पादित किया जाएगा। तो यहाँ पर किसी को आवेदन अलग से करने की आवश्यकता नहीं है। सारी योजना जो है वो सिटी शहर के विकास डेवलपमेंट के लिए है, पूरी व्यवस्था जो हो सके, जो बेसिक नीड्स हैं, जो साफ सफाई, पॉल्यूशन कम हो, सीवरेज, पानी की जल आपूर्ति हो, ये सारी व्यवस्थाएं यहाँ पर की जा रही हैं। इस योजना के अंतर्गत ये उद्देश्य रखा गया है। तो ये सिर्फ आपको ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए इस योजना के बारे में, क्योंकि किसी भी कंपटीशन एग्जामिनेशन में जब आपसे क्वेश्चन किया जाता है, बेसिकली जो बड़े-बड़े कंपटीशन जो हमारे इंडिया के टॉप, अ, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस जो रहते हैं, यूपीएससी हुआ या आपका, अ, पीएससी लेवल का जो एग्जामिनेशन है स्टेट लेवल पर, उनमें भी ये क्वेश्चन किए जा सकते हैं इन योजनाओं से रिलेटेड। तो मेरा जो उद्देश्य था सिर्फ आपको इस योजना के बारे में इंफॉर्मेशन देना था, ताकि आपके एग्जामिनेशन में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसको कंप्लीट कर सके। सो आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अदर किसी स्कीम के बारे में, कोर्स के बारे में आप जानना चाहते हैं, आप मुझे comment कर सकते हैं। Thanks for watching.